जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका MADHYA PRADESH MANTHAN पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे साप्ताहिक प्रमुख राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम की, जो कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण विषय है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। और हमारा आज का पहला प्रश्न है, इतनी शक्ति हमें देना दाता के गीतकार और लेखक निम्न में से कौन है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो इसका सही जवाब होगा अभिलाष। आइए देखते हैं इनसे संबंधित कुछ प्रमुख तथ्य। यह है अभिलाष जी। मशहूर गीतकार अभिलाष का हाल ही में मुंबई के एक हॉस्पिटल में निधन हो गया है। वे चौहत्तर वर्ष के थे। उनके मुख्य गीतों में इतनी शक्ति हमें देना दाता संसार है, एक नदिया और आज की रात नाजा सहित अन्य गीत शामिल हैं। अभिलाष के कैरियर के लिए अंकुश फिल्म का गीत इतनी शक्ति हमें देना दाता एक बड़ा मोड़ साबित हुआ था। इस गाने को लिखने में उन्हें दो महीने का वक्त लगा था और विश्व की आठ भाषाओं में इस गीत का अनुवाद हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पर्यटन संजीवनी योजना की घोषणा की है? इसका सही आंसर होगा सी, असम। असम सरकार ने हाल ही में पर्यटन संजीवनी योजना की घोषणा की है। इसके तहत इच्छुक उद्यमी को एक लाख रुपए से बीस लाख रुपए तक का ऋण दिया जाएगा। असम पर्यटन विकास निगम लिमिटेड के सहयोग से असम सरकार के द्वारा आयोजित एक पर्यटन सम्मेलन में इसकी घोषणा करते हुए श्री मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहा कि इस योजना की कल्पना उद्यमी को सशक्तिकरण देने के लिए की गई है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है, हाँ, भारत ने हाल ही में उड़ीसा के बालासोर में किस मिसाइल के नए संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका सही जवाब होगा D, BrahMos supersonic cruise missile. Bharat ने उड़ीसा में स्थित एक प्रक्षेपण स्थल से ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का 30 सितंबर 2020 को सफल प्रायोगिक परीक्षण किया। यह मिसाइल 8.4 मीटर लंबाई और 0.6 मीटर, मीटर चौड़ी तथा इसका वजन 3000 किलोग्राम है। यह मिसाइल 300 किलोग्राम वजन तक विस्फोटक होने तथा 300 किलोमीटर से 500 किलोमीटर तक प्रहार करने की क्षमता रखती है। यह सुपरसोनिक रूस मिसाइल आवाज़ की गति से भी 2.8 गुना तेज जाने की क्षमता रखती है। इस मिसाइल को पानी के जहाज, हवाई जहाज, जमीन एवं मोबाइल लॉन्चर से छोड़ा जा सकता है। अगला प्रश्न है हमारा, भारत के केन्या और किस देश के साथ एक दूसरे के देश में विमानों के आवागमन की व्यवस्था एयर बबल स्थापित की है? तो इसका सही जवाब होगा भूटान। भारत केन्या और भूटान के साथ एक दूसरे के देश में विमानों के आवागमन की व्यवस्था एयर बबल स्थापित की है। इस समझौते के तहत भारत अपनी हवाई सेवा इन दो देशों में देगा, वहीं ये दोनों देश भारत में अपनी हवाई सेवा दे सकेंगे। एयर बबल व्यवस्था के अंतर्गत किन्हीं दो देशों में फंसे वहां के नागरिकों को सुरक्षित वापस लाने की प्रक्रिया होती है।
कोरोना महामारी के बीच बहुत लोगों को काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा, जिनका वीज़ा खत्म हो रहा था। शुरू में वंदे भारत मिशन के तहत भारत ने कुछ स्पेशल उड़ानें चलाई और दुनिया भर से भारतीयों को देश वापस लाया गया। वहीं इसके बाद एयर बबल व्यवस्था की शुरुआत की गई। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में पुणे में स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोविड 19 वैक्सीन के उत्पादन को 100 मिलियन खुराक से बढ़ाकर कितने मिलियन खुराक करने की घोषणा की है? तो इसका सही जवाब होगा बी 200 मिलियन। हाल ही में पुणे में स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोविड 19 के वैक्सीन के उत्पादन को 100 मिलियन खुराक से बढ़ाकर 200 मिलियन खुराक करने की घोषणा की है। गौरतलब है कि वर्तमान में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा अमेरिकी वैक्सीन निर्माता नोवाक्स और ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय तथा एस्ट्राजेनेका द्वारा विकसित कोविड 19 वैक्सीन के उत्पादन के लिए समझौता किए गए हैं। इस फंडिंग के माध्यम से सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को एस्ट्राजेनेका और नोवाक्स द्वारा लाइसेंस प्राप्त वैक्सीन के निर्माण को तेजी से बढ़ाने में सहायता प्राप्त होगी। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, कंबोडिया में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ए देवयानी उत्तम खोबरागड़े। देवयानी उत्तम खोबरागड़े को कंबोडिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। विदेश मंत्रालय ने हाल ही में कहा कि वह जल्द ही कार्यभार संभाल सकती हैं। भारतीय विदेश सेवा की 1999 बैच की अधिकारी वर्तमान में दिल्ली स्थित मुख्यालय में संयुक्त सचिव हैं। खोबरागड़े अपने करीबी इक्कीस अपने करीब 21 साल के कैरियर में बर्लिन, इस्लामाबाद, रोम और न्यूयॉर्क में भारतीय मिशनों में काम कर चुकी हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, वेदांतु नामक ऑनलाइन ट्यूशनिंग प्लेटफॉर्म के ब्रांड एम्बेसडर निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ए आमिर खान। अभिनेता शाहरुख खान के बाद आमिर खान को ऑनलाइन शिक्षा से जुड़ी वेदांतु के ब्रांड एम्बेसडर बना दिए गए हैं। ये आपको जानकारी के लिए बता दें, शाहरुख खान बाईजू के ब्रांड एम्बेसडर हैं। वेदांतु से जुड़ने के कुछ दिन पहले ही आमिर खान आमिर खान को वाहनों के टायरों निर्माण करने वाली कंपनी सीएट टायर्स ने अगले दो साल के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। किस देश में स्थित सिल्वे बंदरगाह का, यह हमारा अगला प्रश्न है, किस देश में स्थित सिल्वे बंदरगाह का संचालन भारत अगले वर्ष की पहली तिमाही से शुरू कर देगा? इसका सही जवाब होगा बी म्यांमार। म्यांमार में स्थित सिल्वे बंदरगाह का संचालन भारत अगले वर्ष की पहली तिमाही में शुरू कर देगा। यह किसी दूसरे देश में, यह किसी दूसरे देश में दूसरा बंदरगाह होगा जिसका संचालन भारत करेगा। भारत ईरान का चाबहार बंदरगाह का संचालन पहले ही कर चुका संचालित कर रहा है। सिल्वे रिपोर्ट की अहमियत इसलिए अधिक है कि इससे पूर्वोत्तर राज्यों को सामान आपूर्ति करने के लिए अब सिक्किम बंगाल के गलियारे पर निर्भरता खत्म हो जाएगी। वहीं इसकी दूसरी अहमियत यह है कि चीन के प्रभाव के बावजूद म्यांमार के साथ भारत अलग कूटनीतिक एवं रणनीतिक संबंध बनाने में सफल रहा है। हमारा अगला प्रश्न है, भारत किस देश के हुल हुमाले में 100 बेड वाला कैंसर अस्पताल और 22,000 सीटर क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण करेगा? तो इसका सही जवाब होगा सी मालदीव। भारत मालदीव के हुलहुमाले में 100 बेड वाला कैंसर अस्पताल और 22,000 सीटर क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण करेगा। मालदीव के हाउसिंग डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड के अध्यक्ष मोहम्मद जैस इब्राहिम ने हुलहुमाले के विकास को लेकर भारत के उच्चायुक्त संजय सुधीर से मुलाकात की थी और यहां होने वाले कार्यों की जानकारी दी थी। यह निर्माण भारत द्वारा पिछले साल मालदीव को दिए गए 800 million dollar line of credit के मदद से होगा। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने लघु और सीमांत किसानों के लिए जल कल योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब होगा डी आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने वाई एस आर जल कल स्कीम की शुरुआत की है। इसके तहत राज्यों के जरूरतमंद किसानों के लिए मुफ्त में बोरवेल ड्रिल की व्यवस्था कराई जाएगी। राज्य सरकार का दावा है कि वाई एस आर जल कल स्कीम से लगभग तीन लाख किसान लाभान्वित होंगे और चार साल में 2340 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत के साथ खेती के तहत पाँच लाख एकड़ जमीन को शामिल किया जाएगा। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, विदेशी मामलों की संसदीय समिति का सदस्य हाल ही में किसे चुना गया है? तो इसका सही जवाब होगा ए हरसिमरत कौर बादल। हरसिमरत कौर बादल जी को अभी विदेशी मामलों की संसदीय समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में किस राज्य ने गैर संचारी रोगों को नियंत्रित करने से संबंधित सतत विकास के लक्ष्यों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए United Nation Inter Agency Task Force award जीता है? तो इसका सही जवाब होगा ए केरल। केरल ने गैर संचारी रोगों को नियंत्रित करने के से संबंधित सतत विकास के लक्ष्यों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए United Nation Inter Agency Task Force award जीता है। यह पुरस्कार ने इस पुरस्कार ने गैर संचारी रोगों और मानसिक स्वास्थ्य की रोकथाम और नियंत्रण में 2019 के दौरान राज्य की उपलब्धियों को सम्मानित किया है। सार्वजनिक स्वास्थ्य केंद्रों से अस्पतालों तक जीवन शैली की बीमारियों के इलाज के लिए राज्य में सभी स्तरों की सुविधाएं हैं। राज्य को कोविड नाइन्टीन की मृत्यु दर को नियंत्रित करने में सक्षम था और क्योंकि इससे इसने गैर संचारी रोगों पर ध्यान केंद्रित किया है। पुरस्कार प्राप्त करने के लिए केरल दुनिया भर में सात स्वास्थ्य मंत्रालयों में से एक है। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, आईपीएल में सुरेश रैना को पीछे छोड़कर कौन सबसे ज़्यादा एक सौ चौरानवे मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं? तो इसका सही जवाब होगा ए महेंद्र सिंह धोनी। महेंद्र सिंह धोनी सबसे ज़्यादा आईपीएल मैच खेलने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। उन्होंने इस मामले में अपनी आईपीएल टीम चेन्नई के साथी सुरेश रैना को पीछे छोड़ दिया है और धोनी के नाम अब आईपीएल में एक सौ चौरानवे मैच हो गए हैं। सुरेश रैना ने अब तक कुल एक सौ तिरानवे मैच खेले हैं और पाँच हज़ार तीन सौ अड़सठ रन बनाए हैं। चेन्नई तीन बार आईपीएल का खिताब जीत चुकी है। या वर्ष 2010, वर्ष 2011 और 2018 में आईपीएल विजेता बनी थी। आपको बता दें, एक ही टीम के लिए सबसे ज़्यादा मैच खेलने का रिकॉर्ड भारतीय कप्तान विराट कोहली के नाम है, जिन्होंने बेंगलुरु टीम के लिए 180 मैच खेले हैं। हमारा अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कुशल कोविड 19 प्रबंधन के लिए किस भारतीय राज्य सरकार की प्रशंसा की है? तो इसका सही जवाब होगा ए, उड़ीसा। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने ओडिशा राज्य के चक्रवात अम्फन और प्रवासियों की समस्या के बीच फंसे होने के बावजूद भी कोविड 19 के कुशल प्रबंधन के लिए उड़ीसा सरकार की प्रशंसा की है। रिपोर्ट्स के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं और समुदाय आधारित प्रतिक्रिया रणनीति के सहयोग से प्रभावी शासन राज्य के नियमों में लचीलापन लाया, जिससे वायरस के प्रसार को रोकने में मदद मिली। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, स्वच्छ भारत पुरस्कार 2020 में किस राज्य को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही जवाब होगा डी, गुजरात। स्वच्छ भारत पुरस्कार 2020 में गुजरात को पहला और उत्तर प्रदेश को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। केंद्र सरकार ने स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय अभियान और गंदगी मुक्त भारत तीन मिशन शुरू किए थे और सामुदायिक शौचालय श्रेणी के तहत गुजरात को पहला स्थान प्राप्त किया और जबकि तमिलनाडु के तिरुनेलवेली को जिला स्तर पर स्वच्छता के लिए प्रथम पुरस्कार मिला। वहीं उज्जैन जिले के खचरौद ब्लॉक को प्रथम पुरस्कार मिला है ब्लॉक स्तर पर और तमिलनाडु के चिन्नूर गांव को ग्राम पंचायत स्तर पर शीर्ष स्थान मिला है। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, नासा ने भारतीय मूल की किस दिवंगत अंतरिक्ष यात्री के नाम पर एक वाणिज्यिक अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब होगा बी, कल्पना चावला। नासा ने भारतीय मूल की दिवंगत अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला के नाम पर एक वाणिज्यिक अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है। इस अंतरिक्ष यान का निर्माण एक Virginia based company Northrop Grumman द्वारा किया गया था। यह एक एरोस्पेस और रक्षा प्रौद्योगिकी कंपनी है। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में आईपीएल में 5000 रन पूरे करने वाले तीसरे बल्लेबाज निम्न में से कौन बन गए हैं? तो इसका सही जवाब होगा बी, रोहित शर्मा। रोहित शर्मा आईपीएल में 5000 रन पूरे करने वाले तीसरे बल्लेबाज बन गए हैं। रोहित शर्मा के अलावा ऐसा कारनामा विराट कोहली और सुरेश रैना ने किया है। आईपीएल के इतिहास में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले विराट कोहली हैं। बेंगलुरु टीम के कप्तान विराट कोहली ने 5430 रन बनाए हैं। सुरेश रैना ने एक सौ तिरानवे मैच की एक सौ नवासी पारियों में पाँच हज़ार तीन सौ अड़सठ रन बनाए हैं, जबकि रोहित शर्मा ने एक सौ बानवे मैच में पाँच हज़ार रन पूरे किए हैं। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, इसरो ने साल 2025 में किस ग्रह पर अंतरिक्ष मिशन शुरू करने की योजना बना रहा है? तो इसका सही जवाब होगा डी, शुक्र ग्रह। इसरो अंतरिक्ष शोध संगठन साल 2025 में अपना मिशन वीनस लॉन्च करेगा, जिसे, जिसमें फ्रांस की भी हिस्सेदारी रहेगी। यह उपकरण रूसी संघीय अंतरिक्ष एजेंसी रॉसकॉस्मस और लैटमस atmosphere environments and space observation laboratory ने संयुक्त रूप से विकसित किया है। सी एन ई एस ने यह भी कहा कि पहली बार कोई भारतीय खोजी मिशन फ्रांसीसी पेलोड भी अपने साथ लेकर अंतरिक्ष में जाएगा। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में किस सुरंग का उद्घाटन किया है? तो इसका सही जवाब होगा ए अटल सुरंग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 अक्टूबर 2020 को हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण अटल सुरंग का उद्घाटन किया है। अटल सुरंग दुनिया में सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग है। इस सुरंग के कारण मनाली और लेह के बीच की दूरी 46 किलोमीटर कम हो जाएगी और यात्रा का समय भी चार घंटे चार घंटे कम हो जाएगा। नौ दशमलव जीरो दो किलोमीटर की लंबी सुरंग मनाली को वर्ष भर लाहौल स्पीति घाटी से जोड़े रखेगी। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, फोर्ब्स की सबसे प्रभावी मुख्य विपणन अधिकारी की सूची में किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही जवाब होगा A Ravi Santhanam. H D F C bank के रवि संथानम को फोर्ब्स की सबसे प्रभावी मुख्य विपणन अधिकारी की सूची में पहला स्थान मिला है। फोर्ब्स ने उन्हें एप्पल, बीएमडब्ल्यू, एडोब, माइक्रोसॉफ्ट और पीएनजी जैसे दिग्गज कंपनियों की मार्केटिंग हेड के साथ रखा है। फोर्ब्स के ओर से सबसे प्रभावी सीएमओ पर जारी सूची का यह आठवां संस्करण है। सूची में उनतालीसवें पायदान पर काबिज रवि एकमात्र भारतीय हैं। किन तीन वैज्ञानिकों को वर्ष 2020 के चिकित्सा क्षेत्र में योगदान हेतु नोबेल पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा A Harvey J Alter, Michael Houghton और चार्ल्स एम राइस। इस साल यह पुरस्कार हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज करने वाले Harvey J Alter, Michael Houghton और चार्ल्स एम राइस को दिया जाएगा। आपको बता दें कि नोबेल फाउंडेशन की तरफ से यह अवार्ड दिया जाता है। इन पुरस्कारों की घोषणा हर साल की तरह इस बार भी स्वीडन के स्टॉकहोम शहर में की गई। यह पुरस्कार फिजियोलॉजी या चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में उत्कृष्ट खोज करने वाले वैज्ञानिकों को सालाना तौर पर दिया जाता है। नोबेल फाउंडेशन की शुरुआत की का गठन 1900 में किया गया था और इस पुरस्कार की शुरुआत सन 1901 से शुरू हो गई थी। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, Indo American chamber of commerce ने हाल ही में किस भारतीय उद्योगपति को I S C C lifetime achievement and global excellence पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो इसका सही जवाब होगा B Ratan Tata. Indo American chamber of commerce ने रतन टाटा को I A C C lifetime achievement and global excellence पुरस्कार से सम्मानित किया है। टाटा के नेतृत्व में टाटा समूह ने काफ़ी विस्तार किया। रतन टाटा आज भी प्रभावशाली उद्योगपतियों, दानदाता व दानदाता हैं। उनके नेतृत्व में टाटा समूह तीन दशक के भीतर अमेरिका में सबसे बड़ी रोजगार देने वाली भारतीय कंपनी बन गई है। दोस्तों, आज का वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आप हमारी द्वारा दी गई जानकारी से संतुष्ट हुए होंगे और आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।
और अगर आप अपना कोई सुझाव भी देना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद दोस्तों।